आप देख रहे हैं B R tech films. Amazing tech videos पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए। BR Tech Films आपका स्वागत है और आज हमारे पास है Egate का K9 Android projector और ये रही इसकी एक क्विक unboxing. और यहाँ पे मिलती है हमको एक यूजर मैनुअल। और इस projector के बारे में आपको मैं बताने वाला हूँ बहुत सारी खास चीजें, क्योंकि ये है एक android projector. तो अब आप दीवार पे चाहें तो सारा एंड्रॉइड वाला काम कर सकते हैं, अपने फोन को मिरर कर सकते हैं और बहुत सारी चीजें आप ऑनलाइन डायरेक्ट दीवार पे प्ले कर सकते हैं बिना किसी और डिवाइस को इस projector पे कनेक्ट करे हुए। वैसे Connectivity ऑप्शंस बहुत सारे हैं। इस बॉक्स को आप फटाफट ओपन कर लेते हैं और इसके प्राइस से करते हैं इसकी शुरुआत। बॉक्स पे मेंशन है 14,990, लेकिन ये आपको मिल जाएगा 12,990 रुपए का। डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सारे लिंक्स। ये एक indian projector है तो आपको Amazon, फ्लिपकार्ट और पेटीएम मॉल पे ये projector मिल जाएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक इंक्लूड्स कर दिए हैं बेस्ट बाय के, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर चेक कीजिए। बाकी सारी इस projector की हाईलाइट्स इसकी स्पेसिफिकेशंस के साथ में स्टार्ट करते हैं। तो जब तक करता हूं मैं इसका बॉक्स ओपन, साथ में बताता हूं कुछ हाईलाइट्स Egate के इस K9 Android projector की। तो बॉक्स को कर लेते हैं ओपन और साथ साथ बताते हैं कुछ स्पेसिफिकेशंस। अब यहाँ पे ये जो है ये एक इंडियन ब्रांड है Egate और इसका मॉडल नंबर है K9 और ये एक android projector है। यहाँ पे जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी बहुत बढ़िया दे रखी है, जो भी आपको मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। डस्ट प्रूफ है तो जल्दी से इस पे डस्ट नहीं बैठने वाला। एक साल की Warranty है, डोर स्टेप सर्विस आपको मिल जाएगी और ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड से जो है ये सर्टिफाइड है। इसमें डबल फैन है विद रोबस्ट हीट सिंक, यानी कि इसमें कॉपर की जो है हीट सिंक का इस्तेमाल किया गया है। 150 तक की इंच का जो है आप स्क्रीन डिस्प्ले आप जो है यहाँ पे प्रोजेक्ट कर सकते हैं। ये एक एलईडी projector है और इसकी जो ल्यूमेंस पावर है वो है 2400 ल्यूमेंस। 30,000 घंटे की इसकी लैंप लाइफ है। ये एक HD projector है, 720 पिक्सल इसका Native Resolution है। फुल HD फाइल्स आप इसमें प्ले कर सकते हैं, लेकिन आउटपुट 720p का मिलेगा। इसकी बेस्ट फीचर है digital keystone 4D correction, जिससे कॉर्नर्स जो है वो ब्लर नहीं होते। इनबिल्ट बॉक्स स्पीकर इसमें दिए हुए हैं। Quad कोर प्रोसेसर इसमें एंड्रॉइड बेस्ड है। ये वायरलेस मिररिंग आप कर सकते हैं। पीसी फ्री डिजाइन है, यानी कि USB को डायरेक्टली प्ले कीजिए और अपनी प्रेजेंटेशन फाइल्स वगैरह को इसमें प्ले कर सकते हैं। ये हैं इसके हाईलाइट्स और अब देखते हैं ये projector कैसा है और ये projector किस तरह से काम करता है और इसकी क्वालिटी कैसे मिलती है। हम इसको डे में यूज करेंगे, डे लाइट में, और देखेंगे इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। हम ज्यादा डार्क रूम में इसको इस समय यूज नहीं करने वाले, कोई projector screen का इस्तेमाल नहीं करने वाले और इसको दीवार पे चला के देखेंगे। इसकी मैनुअल के अंदर आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इसमें आपको वाईफाई का Connectivity मिलता है, Bluetooth Connectivity मिलती है, HDMI, AV connectivity और VGA Connectivity आपको इसमें मिल जाती है। और यहाँ पे इसकी यूजर मैनुअल में Warranty सर्टिफिकेट है, तो एक साल की Warranty इस projector के साथ में आपको मिलती है। कंपनी का टोल फ्री नंबर उसमें दे रखा है जिस पे आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं, ईमेल दे रखा है जिस पे आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई भी Warranty रिलेटेड इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो इसमें सारी चीज़ें यूज़र मैनुअल में ही मेंशन है। बाकी डिस्क्रिप्शन में मैंने बहुत सारी चीज़ें मेंशन करी हैं तो वो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। प्राइस और इसे खरीदने का बेस्ट बाय लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें इस projector की तो काफ़ी स्टर्डी है, एक बहुत ही बढ़िया बिल्ड क्वालिटी के साथ में आता है और काफ़ी प्रीमियम डिजाइन इसका देखने को मिलता है। सामने की तरफ हमको मिलता है एक आईआर सेंसर, ऊपर की तरफ मिलती है हमें फुली फंक्शनल कीज और यहाँ पे एडजस्टमेंट नॉब्स जिससे आप इसे फोकस कर सकते हैं। यहाँ पे दे रखी है एडजस्टमेंट नॉब्स, तो इससे आप इसको फोकस कर सकते हैं इसके पिक्चर को। फिर से बता रहा हूँ कि इसमें 4D करेक्शन टेक्नोलॉजी का यूज किया है जिससे जो कॉर्नर्स होते हैं वो ब्लर नहीं होते। तो ये रहा है projector का लैंप और यहाँ पे इस तरह से ये जो क्वालिटी बना रखी है इन्होंने, ये डस्ट प्रूफ है। आगे Egate की ब्रांडिंग मिल जाती है। अभी जब इसे चलाएंगे हम तब इसकी क्वालिटी देखेंगे किस तरह से आ रही है। रिमोट ये रहा, इसका फुली फंक्शनल रिमोट है। तो रिमोट में आपको home button, volume button, mute button, flip का बटन और नेविगेशन कीज मिल जाती हैं सारी ही। इसमें ट्रिपल ए की दो बैटरीज आपको डालनी पड़ेंगी इस रिमोट को ऑपरेट करने के लिए। आपको projector के साथ में एवी का अडेप्टर मिलता है, HDMI केबल मिलती है, तो ये बहुत अच्छी बात है। अपना Set Top Box वगैरह आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, एवी वाला भी, HDMI वाला भी। PC कनेक्ट कर सकते हैं इसमें, मोबाइल को वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं, मिरर कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इसमें एक डबल बॉक्स स्पीकर इनसाइड में दे रखा है और ये रहे इसके Connectivity पोर्ट सारे, USB, HDMI के दो पोर्ट, 3.5 mm का जैक भी है इसमें और AV का पोर्ट भी है। तो आप जैसे मैंने बताया Set Top Box अगर आप AV से कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये कॉर्ड जो है साथ में ही मिली हुई है, तो हम इसमें AV का कनेक्शन भी जो है लगा सकते हैं, अपने Set Top Box को भी दीवार पे प्ले कर सकते हैं। साथ में HDMI के दो पोर्ट्स हैं तो HDMI डिवाइस भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो दुनिया भर की Connectivity यहाँ मिल जाती है, प्लस इसमें Bluetooth भी है तो वो एक प्लस पॉइंट हो जाता है। और एंड्रॉइड बेस्ड है तो वो भी हम देखने वाले हैं कि ये किस तरह से फंक्शन करता है अभी जब इसको हम प्ले करेंगे। और यहाँ पे देखिए वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा दे रखा है और यहाँ पे डबल फैन का इस्तेमाल कर रखा है। तो अभी जितने समय से मैंने इसको चलाया यहाँ पे कोई ऐसा बहुत ज़्यादा हीटिंग इशू नहीं मिला है। तो यहाँ पे वेंटिलेशन भी अच्छे खासे दे रखे हैं। बैक साइड में सिंगल पोर्ट है VGA का, बाकी सारे पोर्ट पोर्ट जो हैं वो राइट साइड में दे रखे हैं। और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी स्टर्डी मिलती है इसकी, जैसे मैंने आपको वीडियो में अभी बताया। लगाया और एक और वेंट यहाँ पे दे रखा है और बस इसको बिजली में लगाइए, डायरेक्टली प्लग एंड प्ले वाला सीन यहाँ पे शुरू हो जाता है। वाईफाई से कनेक्ट कीजिए और चालू। तो चलिए फिर अब इसको लगाते हैं, हम ऑन करते हैं, पावर ऑन करते हैं और उसके बाद देखते हैं इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। मिररिंग भी करेंगे क्योंकि ये मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है वायरलेसली, तो वो भी करके आपको दिखाएंगे। तो अब इस projector को फटाफट से जो है हम कनेक्ट करते हैं पावर पे और इसकी परफॉर्मेंस को भी अब जो है चेक कर लेते हैं।
अब इसको मैंने ऑन कर दिया है तो इस तरह से नज़र आता है ऑन होने के बाद में, और इसका फर्स्ट बूट जो है वो दिखा देते हैं आपको। तो फर्स्ट बूट होते ही यहाँ पे देखिए दीवार पे मैंने इसको फोकस कर दिया है और फर्स्ट बूट होते ही यहाँ पे Egate की ब्रांडिंग आपको मिल जाएगी, पीछे एलईडी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे कलर्स कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं। कैमरा इस चीज़ को जस्टिफाई नहीं करेगा और मैं यहाँ पे देखिए आपको बीच बीच में इसको जो है शेक करके दिखाता रहूँगा कि आप इसकी क्वालिटी को अच्छे से समझ सकें। Android projector है तो लोड होने में जो इसको बूट टाइम लगेगा वो तकरीबन पाँच से दस सेकंड का लगेगा। इस तरह का इसका डिफ़ॉल्ट इंटरफेस मिल जाएगा। तो projector के अंदर ही है, इसमें भी कोई भी डिवाइस मैंने कनेक्ट नहीं किया। यहाँ पे यूट्यूब वगैरह आप डायरेक्टली प्ले कर सकते हैं, मोबाइल के हॉटस्पॉट से कनेक्ट कीजिए, वाईफाई से कनेक्ट कीजिए, बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। और यहाँ पे ब्राउज़र वगैरह भी दे रखा है, आप प्ले स्टोर से ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं इस projector के अंदर। तो ये काफ़ी सारे सही चीज़ें मुझे जो है लगी है। नेटफ्लिक्स वगैरह इसमें है, आप अमेजॉन प्राइम वगैरह भी इसमें डाउनलोड करके चला सकते हैं। मिरर का ऑप्शन है, तो अभी एक एक करके इसके सारे ऑप्शन देखते हैं। लैंग्वेज वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं, बहुत सारी सेटिंग्स इसमें आपको मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको सिस्टम अपडेट का भी ऑप्शन इसमें मिल जाता है। तो एक एक करके इसकी सेटिंग से शुरू करते हैं। यहाँ पे इजी शेयर सर्वर नाम की एक ऐप है, इसको आपको खोलना है। उसके बाद में आपको जैसे मैंने बताया, देखिए कॉर्नर कोई भी इसका ब्लर नहीं हो रहा है। फ़ोन में भी मैंने ई शेयर वाली ऐप को डाउनलोड कर लिया है और बस यहाँ पे मैंने स्कैन क्यू आर कोड को जो है ओके किया है। projector की स्क्रीन पे लेफ्ट साइड में नीचे देखिए क्यू आर कोड है, इसको मैं स्कैन कर रहा हूँ इसी ऐप से। तो इस तरह से जो है वायरलेस मिररिंग हो जाएगी फ़ोन की projector के साथ में। और फ़ोन पे मैं जो भी पिक्चर या वीडियो को प्ले करूंगा वो डायरेक्टली वॉल पे यानी कि दीवार पे प्ले हो रहा है। आप देख सकते हैं क्लैरिटी कितनी अच्छी है इसकी। मैं फिर से यही ये भी कह रहा हूँ कि कैमरा जो है इस चीज़ को जस्टिफाई नहीं कर पाएगा। जो रियल टाइम में क्वालिटी में इसकी देख रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी जो है इस projector की मिल रही है। ये देखिए यहाँ पे इसके अंदर इनबिल्ट स्पीकर है, आप चाहें तो अलग से स्पीकर भी कनेक्ट कर सकते हैं। मैं भी आपको इसकी साउंड भी सुना दूंगा इसी वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने अपना ही जो है वीडियो मोबाइल से वायरलेसली कनेक्ट किया है यहाँ पे, और देखिए मैं प्ले कर रहा हूँ मोबाइल से। तो यहाँ पे स्क्रीन मिरर हो गई है और आईफोन जो यूज़ करते हैं उनके लिए डेडिकेटेड एक अलग से ऐप दे रखी है इसमें। तो ई शेयर से आप कर सकते हैं एंड्रॉयड को मिरर, और आई मिरर नाम की ऐप है, इससे आप अपने आईपैड या आईफोन को भी जो है इसमें डायरेक्टली मिरर कर सकते हैं। एंड्रॉयड यूज़र्स ज़्यादा हैं इसलिए मैंने एंड्रॉयड ऐप का जो है आपको पूरा इंटरफेस दिखाया है। इसमें ऑफिस सूट एट जो ऐप है पहले से है, यानी कि अगर आपकी प्रेजेंटेशन फाइल्स वगैरह है तो आप बस सिंपली उसको USB से प्लग इन कीजिए। यहाँ पे अपडेट मांग रहा है, फिलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। तो आप अपनी USB से जो भी आप फाइल डायरेक्टली इस projector पे प्ले कर सकते हैं, आपको कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नॉर्मली क्या होता है, हम projector को कंप्यूटर से कनेक्ट करके सारी फाइल्स को प्ले करते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ USB से कुछ भी कनेक्ट करके आप प्ले कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको इनबिल्ट ऐप्स मिल जाती हैं। Quad कोर प्रोसेसर है तो किसी तरह का कोई लैग नहीं मिल रहा है। अब यहाँ पे यूट्यूब भी चलाएंगे और इसका प्ले स्टोर भी देखेंगे, थोड़ा सा प्ले स्टोर का इंटरफेस कैसा है। और यूट्यूब पे मैं अपनी ही वीडियो चलाने वाला हूँ और इसका जो Native Resolution है जैसे मैंने बताया सेवन ट्वेंटी पी है, तो जो भी आप वीडियो यूट्यूब पे प्ले करेंगे वो सेवन ट्वेंटी पी मैक्सिमम में ही प्ले होगा। यहाँ पे आप ब्राउजिंग कर सकते हैं, इसमें ब्राउज़र भी दे रखा है, तो चलिए ब्राउजिंग भी करके देखते हैं। गूगल पे अपने चैनल का नाम सर्च करते हैं तो यहाँ पे देखिए मैंने ब्राउजिंग भी करी है इस projector पे, तो पूरा कंप्यूटर वाला काम हो जाता है, एंड्रॉयड वाला सारा काम हो जाता है दीवार पे, और projector का काम तो हो ही रहा है। तो दीवार पे बड़े पर्दे का मजा भी मिल रहा है और साथ में हमें एंड्रॉयड के फीचर्स भी मिल रहे हैं, तो इसीलिए जो है इस projector में मज़ा ज़्यादा आ रहा है। यहाँ पे मैंने अपना वीडियो प्ले किया और साथ में आप इसकी साउंड भी सुन सकते हैं।
आप देख रहे हैं B R tech films. Amazing tech videos पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको USB से कुछ साउंड के gadgets दिखाने वाला हूँ और यहाँ पे मैं एक USB साउंड कार्ड भी इंक्लूड कर रहा हूँ।
मैं बीच-बीच में इसको शेक इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप projector की स्क्रीन देख सकें कितनी बढ़िया चल रही है। मैं projector को हिला के अच्छे से दिखा रहा हूँ और ये मेरा वीडियो यूट्यूब पे चल रहा है इसी projector की मदद से, और बैकग्राउंड में साउंड भी मैंने इसकी जो है प्ले कर रखी है, तो साउंड भी आप इसकी देख सकते हैं।
ये USB साउंड कार्ड मैं बहुत समय से यूज ये है यूजफुल gadgets जो आपके डेली यूज में बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं।
मैं दूसरा वीडियो प्ले कर रहा हूँ, तो यहाँ पे दूसरा वीडियो, और देखिए यहाँ पे मैक्सिमम 720 में ही कर सकते हैं आप प्ले।
आप देख रहे हैं B R tech films. Amazing tech videos पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए।
क्लैरिटी आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन क्लैरिटी है और साउंड भी काफ़ी अच्छी है।
सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको USB से कुछ साउंड के gadgets दिखाने वाला हूँ और यहाँ पे मैं एक USB साउंड कार्ड भी इंक्लूड कर रहा हूँ।
एडिशनल स्पीकर भी आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं।
ये USB साउंड कार्ड मैं बहुत समय से यूज कर रहा हूँ, पर्सनली यूज कर रहा हूँ।
तो देखा आपने कितना बढ़िया यहाँ पे हमको क्वालिटी मिल जाता है दीवार पे, जबकि देखिए यहाँ पे रूम भी डार्क नहीं है, आप देख सकते हैं साइड्स में रोशनी मिल रही है। 150 इंच मैक्सिमम स्क्रीन साइज इसका जो आपको मिल जाएगा और 150 इंच बहुत होते हैं। ये तो मैंने यहाँ पे जो चलाया है ये मैक्सिमम 60 इंचेस तक ही मैंने प्रोजेक्ट किया है रूम की स्पेस के हिसाब से, लेकिन यहाँ पे projector जो है आपको 150 तक, 150 इंच तक की स्क्रीन को प्रोजेक्ट करने का मौका आपको मिल जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक और वीडियो अपना प्ले किया है, क्लैरिटी आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया मिल रही है। वायरलेस मिररिंग मैंने आपको बता दिया है, इसमें आप मिररिंग कर सकते हैं। और अगर आपके पास में कोई एंड्रॉयड TV बॉक्स है या कोई Set Top Box है, उसको आप कनेक्ट करके अपने TV भी जो है दीवार पे देख सकते हैं। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है। मैं आपको अपने वीडियोज़ यहाँ पे प्ले करके दिखा रहा हूँ। क्लैरिटी दिखाने के लिए मैं आपको 720p वाले सारे वीडियोज़ यहाँ पे प्ले करके दिखा रहा हूँ, तो आप क्लैरिटी को यहाँ पे देख सकते हैं कितनी बढ़िया क्लैरिटी हमको यहाँ पे मिल जाती है। तो ये projector रन कर रहा है Android 6 पे और यहाँ पे कुछ सिस्टम अपडेट्स भी मिल जाती है। और यहाँ पे देखिए Connectivity के लिए सोर्स आप रिमोट से ही सेलेक्ट कर सकते हैं, तो रिमोट का फंक्शन भी काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे काम करता है। Android 6 पे ये रन करता है projector. अब आप चाहें तो इसमें एंड्रॉयड TV बॉक्स, जैसे मैंने कुछ पुराने वीडियोस में दिखाया है, काफ़ी आसानी से एंड्रॉयड TV बॉक्स जो है projector पे कनेक्ट हो जाते हैं। तो एंड्रॉयड TV बॉक्स वगैरह आप कनेक्ट कर सकते हैं। मेरे बाकी वीडियोस आप देख सकते हैं, अलग-अलग Connectivity के लिए अलग-अलग बहुत सारी नई-नई चीज़ें मैं आपको दिखाता ही रहता हूँ, अमेजिंग gadgets मैं आपको दिखाता रहता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो है एंड्रॉयड वर्जन 6 मिलता है, एक जी बी रैम इसमें मिलती है और आठ जी बी रोम मिलती है, यानी आठ जी बी तक आप इसमें जो है बहुत सारी ऐप्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। प्ले स्टोर इसमें मिल जाएगा आपको, तो यहाँ पे प्ले स्टोर से आप बहुत सारी ऐप्स को जो है इंस्टॉल करके इस पे आप वाइस वर्सा आप चला सकते हैं, जो सी आप चाहें। स्ट्रीमिंग के लिए तो एक बहुत अच्छी चीज़ है। तो ये सारे ही पर्पस जो हैं उसको फुलफिल करता है। जैसे कि अगर आप पढ़ाई के लिए चाहते हैं तो बढ़िया है, अगर आप एंटरटेनमेंट के लिए चाहते हैं इस तरह से नेटफ्लिक्स या अमेजॉन प्राइम चलाना चाहते हैं तो बढ़िया है। अगर आप बिजनेस के पर्पस से इसको लेके जाना चाहते हैं, ट्रैवल ज़्यादा करते हैं, तो ईजी टू कैरी है, कहीं भी ले जा सकते हैं और बस USB से प्लग एंड प्ले, या फिर आप अपने मोबाइल से इसको मिरर कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको वीडियो में दिखाया है अभी।
तो मल्टी फंक्शंस यहाँ पे मिल जाते हैं और यहाँ पे प्ले स्टोर का एक्सेस मिल जाता है और प्ले स्टोर में दुनिया भर की ऐप्स हैं। अब यहाँ पे मेमोरी जो है इसकी एट जी बी है, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे जो है स्ट्रीमिंग ऐप्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं, अमेजॉन प्राइम वगैरह जो अगर आप देखना चाहें, वी एल सी प्लेयर वगैरह, तो यूट्यूब इसमें पहले से है, तो कुछ ऐप्स इसमें पहले से मिल जाती हैं, कुछ आप अपने प्ले स्टोर से जो है इस पर डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं इस projector पे। अब इस projector में थर्टी थाउजेंड आवर्स की जो है लैम्प लाइफ मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे एक साल की Warranty आपको स्टार्टिंग में मिल ही रही है इस projector के साथ में। और मैंने वैसे बहुत सारे प्रोजेक्टर्स देखिए समय समय पे यूज़ किए हैं, जल्दी से प्रोजेक्टर्स जो हैं ख़राब नहीं होते अगर आप उनकी केयर करेंगे तो। उनको हमेशा projector को एक ओपन एरिया में रखें जहाँ पे उसको वेंटिलेशन के लिए अच्छा खासा रूम मिले, तो वो projector हमेशा जो है अच्छा चलेगा और आपको वैल्यू फॉर मनी रहेगा। और ये projector जो है मैं इसको अब यूज़ कर रहा हूँ, इसको मैं आज सुबह से ही टेस्टिंग पे लगा रखा है, तो मैंने इसमें कोई हीटिंग इशू नहीं देखा, किसी भी तरह का मुझे लैग नहीं मिला। मैंने इसमें जितनी भी ऐप्स चलाई, ज़्यादातर मैंने इस पर यूट्यूब को ही चलाया है, तो मुझे बहुत अच्छा एक्सेस मिला है, बहुत बढ़िया क्वालिटी मिली है। तो ये projector आपको कैसा लगा? और हाँ, इसमें ट्राइपॉड माउंट भी है, जिसको मैं स्टार्टिंग में बताना भूल गया था, तो ट्राइपॉड पे माउंट कर सकते हैं इसको आप बड़ी आसानी से। और अब आप चाहें तो इसे खरीद सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है और इसकी सारी डिटेल्स जो हैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन भी कर दी हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और कोई भी सुझाव है तो कमेंट कीजिए और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो भी ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए gadgets के साथ में, कुछ नए tech के साथ में, क्योंकि ये BR Tech Films है और यहाँ पे आपको नए नए gadgets मैं दिखाता रहता हूँ। तो ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, बहुत मेहनत करिए यार।